स्विट्जर लैंड के बैंकों में अघोसित खाते रखने वाले भातियों के खिलाफ दोनों देशों की सरकार ने सिकंजा कसना शुरू कर दिया है स्विट्जर लैंड के अधिकारी इस सिलसिले में कम से कम 50 भारतिय लोगों की बैंक संबन दी सूचनाए भारती अधिकारियों को सौपने की प्रक्रिया में लगे हुए है ऐसे लोगों में ज्यादा तर जमीन, जाइदा, वित्य सेवा, प्रद्योगिक, तूर संचार, प्रेंट, घरेलू, सासजा, कपड़ा, इंजिनियरिंग, समान और रत्न एवन आभूशन छेतर के कारोबार से जुड़े कारो बारी और कम्पनियाँ शामिल है इनमें से कुछ जमी कम्पनिया भी हो सकती है यह जानकारी दोनों देश के बीच आपसी, प्रशासनिक साहता की प्रक्रिया में शामिल, अधिकारियों ने ये जानकारी दी है सुच्जर लेंड की एक सरकार कर चोरो की पनाहगा को अपने देश की छवी को बदलने के लिए कुछ वर्स पहले से कई सुधार किये गए हैं वो इस संबंद में समझोते के ताद बिविन देशों के साथ संदर्ग व्यक्तियों की संबंदी बैंकिंग सुचनाओं को साजा करने में भी विवस्था में जुड़ गई है सुचनाओं के आदान परदान की प्रिकिरिया में अधिक तेजी आई है भारत में कारेधन का मामला राजनीतिक तोर पर समवंदिन शील है सुरिटिजर लैंड के अधिकारियों ने मार्च से अब तक कम से कम 50 भारतिये खाता धारकों को नोटिस जारी कर उनकी सुचना भारत सरकार को देने से पहले उने उनके खिलाफ अपील की एक अंतिम मौका दिया है वहीं सुरिटिजर लैंड उसके बैंकों के खाते रखने वाले ग्राहकों की गोपनियता बनाए रखने को लेकर एक बड़े वैश्विक वित्ये केंद्रे के रूप में जाना जाता है लेकिन कर्चोरी के माबले में वैश्विक अस्तर पर समझोता के बाद गोपनियता का ये दिबार अब नहीं रही खाता धारकों की सुचनाओं को साज़ा करने के लिए भारत सरकार के साथ उन्सने समझोता किया है आने देशों के साथ भी ऐसे समझोते किये गए है सुचिजर लेंग सरकार ने गजट के द्वारा जारी सारवजिनी की गई जानकारियों में उपभोकताओं का पूरा नाम ना बता कर सिर्फ नाम की शुरुवाती अक्षर बताए है इसके अलावा उपभोकता की राष्टिता और जन्तिती का जिक्र किया गया है गजट के अनुसार सिफ 21 मई को 11 भारतियों को नोटिस जारी किये गए थे जिनमें दो भारतियों का पूरा नाम बताया गया है उसमें मई 1949 में पैदा हुए कृष्ण भागवान, रामचंद्र और सिप्तमबर में 1972 में पैदा हुए कलपेश, हर्षर, धिनारिवाल, शामिल हलाकि इनके बारे में अनिय जानकारियों का खुलासा नहीं किया गया है अनिय नामों में जिनकी शुरुवाती अक्षर बताएं गया है उनमें इन नोटिसों में कहा गया है कि संबंधित ग्राहक या कोई प्रधिक्रित पति नीधी आवस्यक दस्तावेजों सबूतों के साथ 30 दिनों के भीतर अपील करने के लिए उपस्तित हूँ जो रिपोर्ट नैशनल दस्तक नैशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह अननननल दस्तक के सपोर्टर फ़र्म को भड़ें ताकि हम सीधे आपसे जूर सके निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्त दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़वर को शेयर करे, लाइक करे, कमेंट जरूर करे